साप्ताहिक करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे इस वीडियो में। बेंगलुरु मैसूरू एक्सप्रेसवे प्रधानमंत्री द्वारा मांड्या कर्नाटक में इसका उद्घाटन किया गया। 118 किलोमीटर का ये एक्सप्रेसवे है। तीन घंटे का जो समय लगता था बेंगलुरु से मैसूरू का, वो घटाकर 75 मिनट की यात्रा ये कर देगा। नई दिल्ली में शंघाई सहयोग संगठन सुप्रीम कोर्ट मुख्य न्यायाधीशों की बैठक संपन्न हुई थी। कहाँ पे? नई दिल्ली में। ली कियांग चीन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। ली कियांग, इन्होंने ली किकियांग की जगह ली है। श्री सिद्धारूढ़ स्वामी जी स्टेशन जो हुबली धारवाड़ कर्नाटक में स्थित है, इसको हुबली स्टेशन भी कहते हैं। इसके एक प्लेटफॉर्म को दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बनाया गया है। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया। 1507 मीटर इसकी लंबाई है प्लेटफॉर्म की, और इसके साथ ही Guinness book of world record में भी ये दर्ज हो गया है। बेंगलुरु में मेथेनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण नितिन गडकरी के द्वारा किया गया। पूछेगा कि हाल ही में कहाँ नितिन गडकरी के द्वारा मेथेनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया गया? बेंगलुरु में। इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन जो कि कश्मीर में स्थित है, डल झील और जबरबान जो पहाड़ियाँ हैं इनके बीच में स्थित है। ये कश्मीर में स्थित है और एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन भी है। अभी हाल ही में चर्चा में रहा। माउंट मेरापी इंडोनेशिया में स्थित ज्वालामुखी है, सक्रिय ज्वालामुखी है और अभी हाल ही में फटने के कारण चर्चा में रहा। किस द्वीप में स्थित है? <clears throat> इंडोनेशिया के किस द्वीप में स्थित है? तो ये जावा द्वीप में स्थित है। ठीक है। उत्तराखंड यहाँ चार धाम यात्रा मार्ग में देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा बनेगा। तो इलेक्ट्रिक वाहनों के चार्जिंग के स्टेशंस जगह जगह पे यहाँ पे होंगे। याकू ये पेरू में आया हाल ही में चक्रवात है, याकू नाम है इसका। प्रोफेसर कुमुद शर्मा साहित्य अकादमी की उपाध्यक्ष बनाई गई हैं। वहीं माधव कौशिक जो पहले उपाध्यक्ष थे, अब इनको अध्यक्ष बनाया गया है। किसकी? साहित्य अकादमी। पंचानवेवें ऑस्कर पुरस्कार 2023 भारतीय फिल्म को पहली बार ऑस्कर मिला है। इसके पहले भारतीय लोगों को ऑस्कर मिल चुका है। भारत में बनी फिल्म को विदेश में जो निर्देशित हुई है विदेशी के द्वारा, अर्थात विदेश में ही बनी फिल्म उसको कहेंगे, मिल चुका है। स्लम डॉग मिलेनियर जिसको आप कहते हैं, जिसमें मुंबई के कई इलाकों का, झुग्गी झोपड़ियों के इलाकों को उसमें फिल्माया गया था, लेकिन वो भारतीय प्रोडक्शन की फिल्म नहीं थी, ये याद रखिएगा। तो ये पहली भारतीय प्रोडक्शन की फिल्म है, वो भी दो दो मूवीज़, एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री मूवी और एक जो आ, फिल्म है, पूरी फीचर फिल्म है।
दोनों को अलग अलग श्रेणियों में पुरस्कार मिला। द एलिफेंट विस्पर्स को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फ़िल्म का, जिसके निर्देशक कार्तिकी गोंजाल्विज हैं, और आरआरआर फ़िल्म के नाटू नाटू सॉन्ग को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का पुरस्कार मिला। आरआर फ़िल्म के जो निर्देशक हैं ट्रिपल आर फ़िल्म के, वो हैं एस राजा मौली। वहीं सर्वाधिक जो सात पुरस्कार मिले everything everywhere all at once movie को मिले। सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार भी इसी मूवी को मिला, everything everywhere all at once. इसके अलावा इस फ़िल्म में काम करने वाली अभिनेत्री मिशेल यो को बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड मिला और इस फ़िल्म के जो निर्देशक हैं डेनियल क्वान और डेनियल शेइनर्ट, इन दोनों को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड मिला। बेस्ट अभिनेता का अवार्ड ब्रेंडन फ्रेजर को the well movie के लिए। भारत में जैसा कि मैंने बताया, बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का नाटू नाटू सॉन्ग को आरआरआर जो मूवी है इसका म्यूजिक जो डायरेक्ट किया था एम एम कीरवानी ने, लिरिक्स इसके चंद्र बोस ने लिखे हैं। वहीं बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फ़िल्म का द एलिफेंट विस्पर्स को गुनीत मोगा इसके निर्माता हैं, कार्तिकी गोंजाल्विस इसके निर्देशक हैं। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर फ़िल्म का अवार्ड वहीं नवलनी को मिला। ऑस्कर पुरस्कार की बात करें तो 16 मई उन्नीस सौ उनतीस से इन पुरस्कारों की शुरुआत हुई थी। Motion picture arts and sciences academy USA के द्वारा ये पुरस्कार दिए जाते हैं, इसीलिए इनको एकेडमी अवार्ड भी कहा जाता है। भारत में अभी तक अगर इस बार छोड़ दिया जाए तो कुल पाँच लोगों को मिल चुका था। भानु अथैया को सबसे पहले ऑस्कर पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ तिरासी में गांधी मूवी के कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए। सत्यजीत रे दूसरे भारतीय थे जिनको उन्नीस सौ इक्यानवे में ऑनरेरी लाइफ टाइम अचीवमेंट का ऑस्कर पुरस्कार मिला था फ़िल्म जगत में योगदान के लिए, किसी विशेष फ़िल्म के लिए नहीं मिला था, ध्यान रखिएगा। रेसुल पोकुट्टी इनको 2009 में, अब देखिए बाकी तीन को जो नाम लिखे हैं इनको स्लम डॉग मिलेनियर मूवी के लिए मिला था। रेसुल पोकुट्टी को बेस्ट साउंड मिक्सिंग के लिए। ए आर रहमान को दो पुरस्कार मिले थे, जय हो के बेस्ट म्यूजिक कंपोजर के लिए और सॉन्ग डिजाइन के लिए। पांचवा जो है गुलजार को मिला था जय हो गीत लिखने के लिए। तो ये पाँच लोग थे जिनको अभी तक पुरस्कार मिला था, अभी दो और इसमें जुड़ गए हैं। फोस्टर का नियम अभी हाल ही में चर्चा में रहा, जिसको द्वीप प्रभाव या आइसलैंड इफेक्ट भी कहते हैं।
द्वीपों पर बड़े शरीर वाली प्रजातियों में कमी होना और छोटे शरीर वाली प्रजातियों की संख्या में वृद्धि होना, ये फोस्टर का नियम कहलाता है जीव विज्ञान की भाषा में। हाल ही में चर्चा में रहा, एक रिपोर्ट में पाया गया कि लोगों के आने से, बसने से विलुप्त होने की जो दर है दस गुना की गति से बढ़ गई है। किंजल या डैगर ये क्या है? तो रूस द्वारा यूक्रेन पर हाइपरसोनिक मिसाइलों से हमला कर दिया गया। ये हाइपरसोनिक मिसाइलों का नाम ही किंजल या डैगर है। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी सोलहवीं अभी हाल ही में आयोजित हुई। भारत इसमें दो एक से जीत गया। भारत दसवीं बार इस टूर्नामेंट में विजेता रहा है। पाँच बार इस टूर्नामेंट को ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। एक बार ये ड्रॉ रहा है। Man of the series R Ashwin और रविंद्र जडेजा को इनके प्रदर्शन के लिए संयुक्त रूप से दिया गया। भारत लगातार इसी के साथ दूसरी बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल पहुँच गया। पिछली बार न्यूजीलैंड से भिड़ंत हुई थी, लेकिन न्यूजीलैंड पहला विजेता बना था विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का। अब भारत ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला करेगा टेस्ट फाइनल में। ये बता दें आपको कि ये दूसरा विश्व टेस्ट टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल होगा। इसके पहले एक हो चुका है भारत और न्यूजीलैंड के बीच, इसमें न्यूजीलैंड जीता था। ये एक ऐतिहासिक मैच भी रहा क्योंकि भारतीय प्रधानमंत्री और ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री दोनों इसमें सम्मिलित हुए इस मैच में, और ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया था, जो आखिरी मैच था बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का। पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है उन्नीस सौ तिरासी से ही। इस बार की जो थीम है क्लीन एनर्जी ट्रांजिशंस है, स्वच्छ ऊर्जा संरक्षण है। स्वच्छ ऊर्जा की गति से युवाओं को सशक्त बनाना इसका लक्ष्य है। ठीक है, तो थीम याद रखिएगा। 2022 की जो थीम थी फेयर डिजिटल फाइनेंस थी, जो पूछा जा चुका है एग्जाम में। सुरेखा यादव ये हाल ही में चर्चा में है। एशिया की पहली महिला लोको पायलट, ट्रेन की जो चालक होते हैं उनको लोको पायलट बोलते हैं दोस्तों। 1988 में ये पहली महिला लोको पायलट बनी थी एशिया की। अभी हाल ही में वंदे भारत ट्रेन भी इन्होंने चलाया है और वंदे भारत ट्रेन चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट ये बन गई हैं। ब्रिटेन, यहाँ की संसद में रक्षा और विदेश नीति में भारत के संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता का पुरजोर समर्थन किया गया है। तो पहली बार है जब ब्रिटेन ने औपचारिक रूप से पुरजोर समर्थन किया है भारत के यूएनएससी में सदस्यता का। इसके साथ ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में आमूलचूल बदलाव के लिए भी इसने बात कही है। भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। यहाँ तीसरा दिव्य कला मेला आयोजित हुआ। साझा बौद्ध विरासत पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ? तो नई दिल्ली में आयोजित हुआ। मध्य एशिया और एससीओ देशों के साझा संस्कृति को एक दूसरे को आदान प्रदान करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए। ला पेरोस ये बहुपक्षीय समुद्री अभ्यास है, हिंद महासागर में आयोजित हुआ। Bharat, Australia, France, Japan, USA की सेनाओं ने इसमें, नौसेनाएँ इसमें भाग ले रही हैं। फ्रांसीसी नौसेना के द्वारा ये आयोजित हुआ है ला पेरोस।
SIPRI report 2023 Stockholm International Peace Research Institute हर वर्ष जारी करती है हथियारों के संबंध में आंकड़े। 2013 से 17 और 2018 से 22 के बीच भारत के हथियार आयात में 11 प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है। इसके बावजूद भारत अभी भी आयात में, हथियारों के आयात में नंबर वन देश बना हुआ है। वैश्विक हथियार आयात की बात करें तो 11 प्रतिशत पूरे विश्व के आयात का भारत में होता है, पहले स्थान पे है। दूसरे स्थान पे सऊदी अरब है, तीसरे पे कतर है, चौथे पे ऑस्ट्रेलिया, पांचवें पे चाइना है। पाकिस्तान आठवें पे आ गया है क्योंकि चाइना से एक तरफा अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा हथियार आयात पाकिस्तान को हो रहा है। निर्यातक अगर राष्ट्रों की बात करें तो सबसे ज़्यादा विश्व में अगर निर्यात कोई करता है हथियार का तो यूएसए करता है चालीस प्रतिशत, उसके बाद रसिया सोलह प्रतिशत, फिर फ्रांस तीसरे स्थान पे है, चौथे स्थान पे चीन, पांचवें पे जर्मनी है। भारत को कौन सबसे ज़्यादा आपूर्ति करता है हथियार का? तो रसिया करता है पैंतालीस प्रतिशत अकेले। हालाँकि पहले रशिया पचहत्तर प्रतिशत करता था, फिर साठ प्रतिशत किया, उसके बाद अब पैंतालीस प्रतिशत पे आ गया है। इसका मतलब है कि भारत को आपूर्तिकर्ताओं जो अन्य देश हैं वहाँ से आपूर्ति बढ़ी है, जैसे अमेरिका हो गया, फ्रांस हो गया। दूसरे स्थान पे फ्रांस आ गया है, अमेरिका तीसरे पे चला गया है, अमेरिका पहले दूसरे स्थान पे था। 2013 से 17 से 17 और 2018 से 22 के बीच में अमेरिका का जो निर्यात है 14 प्रतिशत बढ़ा है। वैश्विक हिस्सेदारी जहाँ अमेरिका की पहले 33 प्रतिशत हुआ करती थी, अभी 40 प्रतिशत हो गई है। वहीं रूस का निर्यात 31 प्रतिशत घट गया है। वैश्विक हिस्सेदारी जहाँ रूस की 22 प्रतिशत थी, वो घट करके 16 प्रतिशत हो गई है। इस तरह से रसिया और अमेरिका के बीच का जो गैप है वो काफ़ी बढ़ गया है। शिवशंकरी ये तमिल लेखिका हैं। सूर्यवंशम कृति के लिए इनको सरस्वती सम्मान 2022 जो बत्तीसवां सरस्वती सम्मान है, उससे सम्मानित किया जा रहा है। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। विश्व वायु गुणवत्ता सूचकांक I Q air जो संस्था है स्विट्जरलैंड की जारी करती है। विश्व के इसके जो आंकड़े हैं महत्वपूर्ण, विश्व के 50 सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में उनतालीस भारतीय हैं। विश्व के टॉप टेन शहरों में, प्रदूषित शहरों में छः भारतीय हैं। विश्व के 100 टॉप के प्रदूषित शहरों में पैंसठ भारतीय हैं। ये एक विकट परिस्थिति है भारत के प्रदूषण की अगर बात करें शहरों में। पहले स्थान पर अगर देखा जाए तो लाहौर है पाकिस्तान का, सबसे ज़्यादा प्रदूषित है पूरे विश्व में। दूसरे स्थान पे होतान है चाइना का, तीसरे पे भिवाड़ी राजस्थान भारत का, और चौथे स्थान पे दिल्ली है अपनी राजधानी। अगर देशों की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रदूषित देश चाड है, दूसरे स्थान पे इराक है, तीसरे पे पाकिस्तान है, चौथे पे बहरीन, पांचवें पे बांग्लादेश है, आठवें स्थान पे भारत है। अगर हम देशों की स्थिति देखें, पहले भारत पाँचवें स्थान पे था, तो इस दृष्टि से देखें तो भारत की स्थिति में सुधार होता दिखाई पड़ रहा है। नजामीना चाड की राजधानी है, ध्यान रखिएगा, विश्व की सर्वाधिक प्रदूषित राजधानी ये बनी है। मनामा ये बहरीन की राजधानी है दोस्तों। यहाँ अंतर संसदीय संघ की 146वीं बैठक का आयोजन हुआ। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी ये कतर के नए प्रधानमंत्री बने हैं। रोहित शर्मा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सत्रह हजार रन बनाने वाले सातवें भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं, विश्व के अट्ठाईसवें। नागपुर में भिखारी मुक्त शहर पहल शुरू की गई है। ईरान और सऊदी अरब के मध्य सात वर्ष बाद राजनयिक संबंध बहाल हुए हैं चाइना और पाकिस्तान के प्रयासों से। 2016 में शिया गुरु निम्र अल निम्र को सऊदी अरब में फांसी दे दी गई थी, जिसके कारण दोनों देशों के मध्य तनाव हो गया था। हिमाचल प्रदेश में मुलेठी की संगठित खेती होगी और मुलेठी की संगठित खेती करने वाला देश का पहला राज्य ये बन गया है। मुलेठी एक झाड़ीनुमा पौधा है, इसके तने की छाल का औषधीय उपयोग होता है। अभ्यास सी ड्रैगन 23, सी ड्रैगन 2023, ये एक्सरसाइज यूएसए नेवी के द्वारा आयोजित होती है। संयुक्त बहुपक्षीय पनडुब्बी रोधी युद्धाभ्यास है। भारतीय नौसेना का पी एट आई विमान इसमें भाग ले रहा है। आईएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट कलर ये प्रदान किया गया राष्ट्रपति महोदय के द्वारा। नई दिल्ली में वैश्विक बाजरा सम्मेलन 18 मार्च अर्थात कल आपने देखा प्रधानमंत्री ने संबोधित किया। बाजरे के उपयोग के बारे में बताया, उसके, उसकी आवश्यकता, उसके महत्व के बारे में बताया और ये भी बताया कि कैसे भारत के प्रयासों से संयुक्त राष्ट्र ने इस वर्ष को बाजरा वर्ष के रूप में घोषित किया है। एरिक गारसेटी भारत में अगले अमेरिकी राजदूत होंगे। जनवरी 2021 से ही ये पद खाली है। जियानी इन्फेंटिनो पुनः फीफा के अध्यक्ष बने हैं। पुणे में सातवां अंतर्राष्ट्रीय मधुमेह शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ महाराष्ट्र के पुणे में। बोल्ड कुरुक्षेत्र ये जोधपुर में भारत और सिंगापुर के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास है। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बॉर्डर जो सीमा रेखा है, जिसको चाइना स्वीकार नहीं करता है, भारत और चीन के मध्य 1914 में शिमला सम्मेलन के आधार पर इसकी अध्यक्षता जो मैकमोहन महोदय ने की थी, उनके नाम पर ही मैकमोहन रेखा इसका नाम रखा गया है। अमेरिकी सीनेट ने औपचारिक मान्यता इस अंतर्राष्ट्रीय रेखा को दे दी है, इसलिए चर्चा में आया। अभी पूछेगा किस, कहाँ की सीनेट ने या कहाँ की संसद ने मैकमोहन रेखा को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता दी है या किस देश ने, तो अमेरिका ने। फ्रेडी ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, अब तक का सबसे लंबा चक्रवात इसको दर्ज किया गया है। ऑस्ट्रेलिया के तट से ये पैदा हुआ और दक्षिण अफ्रीका तट में जाके टकराया, आसपास के क्षेत्रों में काफ़ी तबाही मचाई। पीएम मित्र प्रधानमंत्री mega integrated textile region and apparel योजना ये 2021 में शुरू की गई थी। अभी हाल ही में सरकार ने इसके लिए घोषणा की कि सात राज्यों में मेगा टेक्सटाइल पार्क खोले जाएँगे। कहाँ कहाँ? तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। फाइव एफ ये इसका विजन है, जो ये योजना है। क्या क्या? Farm to fibre to factory to fashion to foreign, इसके अनुरूप कपड़ा क्षेत्र को बढ़ावा दिया जाएगा। एच डी एफ सी और इसकी इकाई H D F C bank अर्थात H D F C limited और H D F C bank का विलय, इसकी मंजूरी एन सी एल टी ने दे दी है। इसके पहले आर बी आई और सेबी ने पहले ही मंजूरी दे दी थी, तो अब इनका विलय हो जाएगा। अगर देखें तो 2001 में आई सी आई सी आई और आई सी आई सी आई बैंक इनका विलय हुआ था और वो सबसे बड़ा विलय माना गया था निजी क्षेत्र में। इसको भी उसी श्रेणी में रखा जाएगा। बहुत समय बाद इतना बड़ा विलय हो रहा है। अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय, ये ध्यान रखिएगा कि अभी हाल ही में इसने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को युद्ध, जो युद्ध अपराध है उसके तहत गिरफ्तारी वारंट जारी किया। रोम संविधि के आधार पर 1 जुलाई 2002 को अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय the Hague Netherlands में है। इसने हाल ही में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के लिए गिरफ्तारी वारंट जारी किया, जिसे रूस ने मजाक की तरह लिया है और लेना भी है था उसको, मैंने आपको बताया था। उसने इसको टॉयलेट पेपर तक बता दिया। अब आप समझ सकते हैं कि रसिया अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को किस तरीके से लेता है, या रसिया हो अमेरिका हो, इनके लिए कोई मायने नहीं रखते। अंतर्राष्ट्रीय जो नियम कानून है ये अपने अनुसार उसको लागू करते हैं। पोलियो संडे, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस भी जिसको कहते हैं, 16 मार्च को मनाया जाता है। 16 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को पोलियो टीकाकरण को बढ़ावा देने के लिए इसकी शुरुआत हुई थी।
2014 में भारत ने अपने आप को हालाँकि पोलियो मुक्त औपचारिक रूप से घोषित कर रखा है। उत्तराखंड, यहाँ के विधान भवन में फूलदेई उत्सव आयोजित किया गया। आहार 2023 एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला है। फ़ूड एंड हॉस्पिटलिटी फेयर 2023 है, ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ। आहार इसका नाम है। शुक्र ग्रह विनस, यहाँ नासा को सक्रिय ज्वालामुखी के प्रमाण मिले हैं। मैगलन यान जो नासा का है उसने रडार के माध्यम से इसको खोजा है। अल्टा रेजियो क्षेत्र ये शुक्र ग्रह में ही स्थित है। इसी अल्टा रेजियो क्षेत्र में वहाँ सबसे बड़े ज्वालामुखी शुक्र ग्रह के पाए जाते हैं। इनका नाम ओजोमोन्स और माटमोन्स है। यहीं पर ये सक्रिय ज्वालामुखी देखे गए, उसके प्रमाण मिले हैं। वाराणसी में दो दिवसीय संघाई सहयोग संगठन पर्यटन मंत्रियों की बैठक आयोजित हुई। कहाँ? वाराणसी में। अभी रक्षा अधिग्रहण परिषद के द्वारा सत्तर हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के रक्षा अधिग्रहण प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। रक्षा अधिग्रहण परिषद ये 2001 में स्थापित हुई थी। कारगिल युद्ध के बाद जो कठिनाइयाँ उसमें आई थीं उसको ध्यान में रखते हुए मंत्रिमंडलीय कमेटी ने इसकी सिफारिश की थी। तीनों सेनाओं और भारतीय भारतीय तटरक्षक जो बल हैं इनके लिए पूंजीगत निर्णय लेने वाली सर्वोच्च संस्था है। इसकी अध्यक्षता रक्षा मंत्री करते हैं। शशि का शक्तिकांत दास यहाँ कर लीजिएगा। शक्तिकांत दास जो कि आरबीआई के गवर्नर हैं, इनको सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड 2023 में गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है। प्रधानमंत्री ने इनकी प्रशंसा भी की। लीन योजना ये किससे संबंधित है पूछेगा तो एस एमएसएमई क्षेत्र को मजबूत बनाने के लिए, अर्थात ये एमएसएमई क्षेत्र से संबंधित है। पोलैंड यूक्रेन को लड़ाकू विमान देने वाला पहला नाटो देश बन गया है। इसने मिग 19 जो लड़ाकू विमान है वो यूक्रेन को दिए हैं। तो युद्धरत यूक्रेन को ये पहला नाटो देश है जिसने लड़ाकू विमान प्रोवाइड करवाया है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।